Hello everyone, welcome back once again to the channel जिसका नाम है Psycho Professor. यहाँ पे आपकी कराते हैं हम तैयारी हिंदी माध्यम में और अंग्रेज़ी माध्यम दोनों में। हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम दोनों में हमारे कोर्सेज चलते हैं। तो अगर आप ज्वाइन करना चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं नीचे दिए गए हुए नंबर पे संपर्क करके और अपना समय बचा सकते हैं। ठीक है, ओके। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम किसके बारे में, हम बात करने वाले हैं आपके सिलेबस के बारे में। लास्ट वीडियो के अंदर हमने देखा था डिटेल में आपका यूनिट वन, ठीक है, आपका इकाई एक के बारे में हमने बात की थी, जो कि क्या है, जो कि है आपका मनोविज्ञान का आविर्भाव, यानी कि emergence of psychology. Emergence of psychology में हमने सारे टॉपिक्स को डिटेल में बात की, उसमें से क्या-क्या पढ़ना है, क्या-क्या आपके काम का है और किस-किस चीज़ों पे आपको जो है ज़्यादा फोकस देना है। ठीक है, फोकस देना है। और यहीं पे देखिए फोकस ग्रुप की बात हो रही है, तो कौन सी चीज़ों पे आपको ज़्यादा ध्यान देना है वो वहाँ पे बताया है। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं इकाई दो के बारे में, जो क्या है आपकी, जिससे आपको लगता है सबसे ज़्यादा डर, वो है आपकी रिसर्च एंड स्टैटिस्टिक्स। ठीक है, शोध प्रविधि तथा सांख्यिकी, उसके बारे में अभी हम डिस्कस करने वाले हैं। तो जैसा कि आपको मालूम है कि जून 2023 के लिए आपका एप्लीकेशन फॉर्म अभी आया नहीं है, जल्द ही आता होगा, तो उसका वेट कर लीजिए और अपनी तैयारी जो है स्टार्ट कर दीजिए। कैसे तैयारी स्टार्ट करनी है आपको बताया गया है, कैसे आप बेसिक से सारी चीज़ें सीख सकते हैं वो आपको मिल जाएगा, वीडियोज़ में आप देख सकते हैं। ठीक है, ओके। सबसे पहले देखिए यहाँ पे बात हो रही है शोध की, उसका अर्थ, उद्देश्य और आयाम। ठीक है, शोध का मतलब क्या है आपका ढूंढना। ठीक है, शोध का मतलब क्या है, ढूंढना, रिसर्च, फिर से ढूंढना है किसी चीज़ों को, किसी चीज़ की हमको खोज करनी है। ठीक है, किसी चीज़ के बारे में हमको देखना है कि क्या ऐसा होता है। और मेनली हम बात करें साइकोलॉजी के बारे में तो इसमें क्या होता है, इसमें होता है मानवों का व्यवहार। ठीक है, कोई किस प्रकार से व्यवहार करता है, किन दो चीज़ों के बीच संबंध है, वो सब चीज़ें आपके रिसर्च का पार्ट हो सकती हैं। तो सबसे पहले आपका इसका अर्थ क्या है, इसका उद्देश्य क्या है, रिसर्च हम करते क्यों हैं। हमारा मन नहीं लग रहा, घर में बैठ के हम बैठ बैठ के बोर हो गए तो हम रिसर्च कर लेंगे, क्या इसका ये उद्देश्य है, या फिर इसका ये उद्देश्य है कि जो मानव व्यवहार है इसको हम प्रेडिक्ट कर पाएँ, ठीक है, या फिर हम उसमें क्या चेंजेस ला सकते हैं भविष्य में वो कर पाएँ, या फिर हमको रिसर्च पब्लिश कराना है उसके लिए हमारा काम है, इसका हमारा उद्देश्य क्या है उसके बारे में यहाँ पे बात करनी है। फिर आपको यहाँ देखना है आयाम, उसके डायमेंशंस के बारे में, ठीक है, कितने प्रकार की रिसर्च वगैरह हो सकती है वो सब आप देख सकते हैं। फिर अगले बात आती है यहाँ पे शोध समस्या, ठीक है, कि शोध के दौरान क्या-क्या समस्या हो सकती है, ठीक है, उसके बारे में हमको यहाँ पे बात करनी है। फिर यहाँ पे देख रहे हैं चर, ये क्या है, ये है आपके वेरिएबल, तथा परिचालनात्मक परिभाषाएं, ये क्या है? ये हैं आपकी ओडी, ठीक है। ओके, वेरिएबल के अंदर क्या क्या आते हैं, पंद्रह बीस ठो वेरिएबल है, वो आपको पढ़ना है। मेनली आपके हैं जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल और डिपेंडेंट वेरिएबल, ठीक है, यानी कि आश्रित चर और आपका अनाश्रित चर, ठीक है। यहाँ पे आपका मेनली डिपेंड करता है अनाश्रित एंड आश्रित के ऊपर, ठीक है, कि पूरी जो आपका है यहाँ पे किस प्रकार से यहाँ पे खेल होने वाला है आपके रिसर्च के अंदर, वो यहाँ पे आपको पढ़ना है। इसी के अंदर कब कब डायमेंशन आपको अलग अलग मिलेंगे, कितने वेरिएबल हैं आपके, ठीक है, एस वेरिएबल, टी वेरिएबल जितने भी होते हैं उनको आप यहाँ पे पढ़ लेंगे। ये काम का है, ये इंपॉर्टेंट है आपका, और ये भी आपके काम का है। फिर यहाँ बात करेंगे प्राक कल्पना, जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे हम कहते हैं आपकी हाइपोथीसिस, ठीक है। हाइपोथीसिस, हाइपोथेसिस जो भी है, ठीक है, ये भी आपके लिए मोस्ट आईएमपी है। इस हाइपोथेसिस के अंदर ये क्या होता है, ये क्या होता है, ये सब चीज़ें आपको जानना ज़रूरी है, ठीक है। नल हाइपोथेसिस क्या होता है, शून्य परिकल्पना क्या होती है, शून्य प्राकल्पना क्या होती है, ठीक है, वो आपको जानना ज़रूरी है। तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। फिर यहाँ पे आएंगे हम, अगला है आपका नमूना चयन, जिसका मतलब क्या है, जिसका मतलब है आपका सैम्पलिंग, ठीक है। सैम्पलिंग से मतलब है आपका सैंपल देखेंगे, आप दुकान में जाते हैं, बोलते हैं हमको साड़ी दिखाइए, और उन साड़ियों में आप क्या करते हैं, हर एक पैटर्न की एक एक साड़ी देखते हैं आप, तो वो क्या कहलाती है आपकी, वो कहलाती है आपकी सैम्पलिंग, है ना। किसी दुकान में आप जाके पूरा ये नहीं बोल सकते कि आपकी जो दुकान है सारी साड़ियाँ जितनी भी हैं वहाँ पे हज़ारों साड़ियाँ हमको दिखाइए, उसके बाद हम कोई एक सेलेक्ट करेंगे, पहनेंगे और उस पर हम जीएसटी देंगे, ऐसा नहीं होता। आप क्या करते हैं, हर पैटर्न की अगर हज़ार साड़ियाँ हैं तो उसमें आप पंद्रह बीस पैटर्न देखते हैं, है ना, और उन पैटर्न मतलब क्या है, वो आपका नमूना है, है ना। प्रत्येक पैटर्न हर एक नया नवीन नमूना है, उसके आधार पे आप डिसाइड करते हैं फिर कि आपको कौन सी साड़ी जो लेनी है उसको आपको लेना है, ठीक है। तो नमूना चयन की बात होगी यहाँ पे, सैम्पलिंग किस प्रकार की होती है, कौन कौन सी सैम्पलिंग होती है इसके अंदर, वो सब पढ़ना है आपको। ये दोनों टॉपिक कहाँ मिलेंगे आपको, आपको जो पेपर वन पढ़ते हैं वहाँ से आपका ये आराम से कवर हो जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए आपको परेशान नहीं होना है, जहाँ से भी आप पेपर वन कवर कर रहे हैं, ठीक है, जहाँ से भी पढ़ रहे हैं आप, नोट से, किताबों से, वीडियोस से, वहाँ से आप इसको आराम से कवर कर लेंगे। और नहीं हो पाता है तो बताइएगा हमको, उसके लिए भी आप लोग के लिए कुछ ना कुछ इलाज निकालेंगे, ठीक है। ओके, फिर यहाँ देखिए शोध के संचालन और प्रतिवेदन प्रस्तुत करने में नैतिक आचार, ठीक है। ये जो है एथिक्स हर जगह लगता है, ऐसा ही लगेगा कहाँ पे, आपके रिसर्च के अंदर भी आपको ये एथिक्स लगेगा, ठीक है। और ये जो एथिक्स हैं ये दो जगह काम आएंगे, कहाँ कहाँ पे, ये दो जगह काम आएंगे। एक है आपका इसके संचालन में, जब आपको ये शोध कर रहे होंगे आप तब, ठीक है। ऐसा नहीं है कि इसको आप मार पीट के किसी को आप अपनी रिसर्च में बिठा लेंगे कि चलिए आप काम करिए, ठीक है, या हमारे लिए ये प्रोडक्ट लेके आइए, ऐसा आप नहीं कर सकते, ठीक है। रिसर्च एथिक्स के खिलाफ हो जाता है। और प्रतिवेदन के दौरान ऐसा नहीं कि आपका हाइपोथेसिस जो है, आपका जो रिसर्च है पूरी तरह फेल हो गई है, लेकिन इसको क्या बता रहे हैं आप, आप बता रहे हैं कि नहीं ये बिल्कुल सही हो गया है, ठीक है। आपने जो नल हाइपोथेसिस है उसको जो भी करते हैं एक्सेप्ट रिजेक्ट, उसका आपने क्या बता दिया वहाँ पे, जस्ट अपोजिट बता दिया। जो होना था वो छोड़ के आपने अगर पास हो गया है तो आपने वहाँ पे फेल बता दिया, जबकि ऐसा नहीं होता। और फेल हो गया तो क्या बता दिया आपने कि नहीं हमारी जो रिसर्च है ये अच्छी है, बहुत बढ़िया है, इसको आप ले लीजिए, ठीक है। तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, ये आईएमपी है, ठीक है। ये आप पढ़ लेंगे अच्छे से तो यहाँ से आपका पेपर वन एंड पेपर टू दोनों कवर हो जाएगा, अगर हम साइकोलॉजी विषय विशेष की बात करें तो, ठीक है। शोध प्रविधि यहाँ पे आपका इतना आप अच्छे से कवर कर लें तो आपका पेपर वन एंड पेपर टू दोनों के लिए आपका जो साइकोलॉजी का पार्ट है और साथ में साथ का पेपर वन का पार्ट है आपका यहाँ से अच्छा सा कवर हो जाएगा, ठीक है। एक बात और यहाँ पे कि जिस इस पार्ट को आप जितना स्ट्रॉन्ग करेंगे उतना अच्छी बात है कि आपके पेपर वन के भी दो तीन सवाल और पेपर टू के भी आपके दो तीन सवाल, मतलब आपके लगभग ऑन एन एवरेज पाँच सवाल आपको केवल मिल जाएंगे यहाँ से, ठीक है। मतलब डेढ़ सौ में से पाँच सवाल आप यहीं से कर पाएंगे बड़े ही आसानी से, केवल इतने एरिया से, ठीक है। डिपेंडिंग अपॉन कि आपका पेपर वन में किस प्रकार से पूछते हैं यहाँ से। वैसे इस बार भी पूछा था कुछ ना कुछ सवाल रिसर्च के ऊपर, हमेशा पूछते हैं वो, ठीक है, और आगे भी पूछते रहेंगे। बाकी फिर आपकी जैसी मर्जी है, लेकिन इसको अगर आप इसको जो है इस पार्ट को काफ़ी अच्छे से तैयार आप कर लें, ठीक है, बिल्कुल भी इसमें आप लापरवाही कोताही बिल्कुल ना बरतें। फिर अगली बात करेंगे हम यहाँ पे आपकी शोध की रूपावलियाँ, फिर से इंपॉर्टेंट हो जाता है, मात्रात्मक, गुणात्मक, शोध का मिश्रित विधि उपागम, ठीक है, मिक्स्ड अप्रोच की बात करनी है। सिंपल सी बात है, दो चीज़ें होती हैं आपको मालूम है, एक होती है मात्रा और एक होता है गुण, ठीक है। अगर आप गए हैं बाज़ार से आम खरीदने एक किलो, तो कितनी मात्रा में ख़रीदा आपने? एक किलो ख़रीदा, और उसका गुण कैसा है? गुण है उसका आपका मीठा, ठीक है। खाने में कैसा है उसका गुण? उसका गुण स्वाद जो है वो किस प्रकार से है? मीठा है, वहाँ पे स्वीट है, और मात्रा किसकी है उसकी? वन के जी है, ठीक है। लेकिन क्या आपके रिसर्च में भी ऐसा आप आम लेके बैठ सकते हैं? नहीं, वहाँ पे कुछ अलग प्रकार की बातें होंगी। वही सब पढ़ना है आपको यहाँ पे, मात्रात्मक, गुणात्मक और शोध का मिश्रित विधि। यहाँ पे क्या करेंगे आप, फिर आप जो डेटा है वहाँ पे क्वांटिटेटिव भी ले लेंगे एंड अपना क्वालिटेटिव भी ले लेंगे, यानी कि गुणात्मक भी हो सकता है, मात्रात्मक भी हो सकता है, ठीक है, इसका आप ध्यान रखें। फिर अगला आता है आपके पास, ये इंपॉर्टेंट है, ये भी काम का है, पढ़ना है आपको। मतलब सेकेंड यूनिट जितनी अच्छे से आप करेंगे, आप ये मान के चलिए इकाई नंबर दो जितनी अच्छे से आप करके चलेंगे उतना आपका पेपर वन एंड पेपर टू दोनों आपका यहाँ पे क्या होता जाएगा, यहाँ पे ठोस होता जाएगा, मजबूत होता जाएगा, सॉलिड होता जाएगा, ठीक है। अगला है आपका यहाँ पे शोध की विधियाँ, ठीक है। प्रेक्षण, प्रेक्षण से शोध कर सकते हैं। सर्वेक्षण, सर्वेक्षण मालूम है आपका, सर्वे चलता रहता है ऑल ओवर इंडिया में, ये सर्वे वो सर्वे, ठीक है, वो सब सर्वे है। साक्षात्कार आप कर सकते हैं, इंटरव्यू कर सकते हैं किसी का बिठा के आप, ठीक है। प्रश्नावली, क्वेश्चनियर दे सकते हैं, ठीक है। आपके पास समय नहीं है तो क्या कर दिया आपने, क्वेश्चनियर कर दिया आपने। अगर देखिए इंटरव्यू लेना है आपका, दस लोगों का ले सकते हैं, लेकिन दस हज़ार लोगों का आप इंटरव्यू नहीं ले सकते हैं, ठीक है, या फिर अस्सी लोगों का इंटरव्यू नहीं ले सकते हैं, बहुत ही डिफिकल्ट टास्क हो जाएगा, ठीक है। उस सब में फिर जो कॉस्ट है, पैसा है, वो सब चीज़ काफ़ी ज़्यादा लग जाती है, ठीक है। यहाँ तक ये उतना काम का नहीं है, अगर आप सिर्फ ऊपर ऊपर से जान लें इस चीज़ को कि क्या होता है ये, इसमें वैसे कुछ बड़ा डिटेलिंग नहीं है, इसको आप छोड़ सकते हैं। मतलब एक बार आप देख लीजिए क्या क्या होता है। ये कहानी स्टार्ट होती है यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक आपको सवाल मिलता ही मिलता है, हर बार आप पाएंगे, चाहे आप नाइनटीन से ले लें या ट्वेंटी थ्री तक, हर बार ये सवाल इतने एरिया में से पूछा ही जाता है, गारंटीड है ये पूछा ही जाता है। अगर आपको लगता है कि नहीं पूछा जाता है तो आप बताइए कि कौन से ईयर में यहाँ से सवाल नहीं आया है, ठीक है। आपके लिए welcome है। और फिर आपके लोग के लिए क्या होगा, सौ रुपये इनाम होगा अगर आपने बता दिया कि आप बोल सकते हैं कि यहाँ से यहाँ तक में आपके नाइनटीन से लेके ट्वेंटी टू तक या ट्वेंटी थ्री तक इसमें से कुछ भी सवाल नहीं आया है, ठीक है। अगर आप बताते हैं और अगर बताने वाले आप पहले होते हैं तो आपको मिलेगा क्या यहाँ पे सौ रुपये का इनाम, ठीक है, ओके। और अगर आपका जो बताया हुआ गलत साबित होता है तो आप लोग को हज़ार रुपये का फ़ाइन होगा, ठीक है। इसलिए ध्यान में रख के आप बात करें इस बारी, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं मिलेगा आपको, आपको बता रहे हैं, पढ़ लीजिए यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक है, ओके। चलिए यहाँ पे देखिए क्या बोल रहे हैं, यहाँ पे बोल रहे हैं प्रायोगिक यानी कि आपका एक्सपेरिमेंटल, ठीक है। फिर यहाँ पे आपका अर्ध प्रायोगिक यानी कि आपका क्वासी एक्सपेरिमेंटल। फिर ये आपका क्षेत्र अध्ययन है ना, फील्ड स्टडी में यहाँ पे आपको एक आर सेट में सवाल भी पूछा गया था, ठीक है, किसने इसको डबल में किया है। फिर यहाँ पे आपका प्रति सांस्कृतिक अध्ययन, फिर यहाँ पे आपका घटना विज्ञान है, ठीक है, घटना विज्ञान, ठीक है, ये आपकी फिनोमेनोलॉजी है। फिर यहाँ पे आपकी ग्राउंडेड थ्योरी है, इस बार भी देखिए सवाल पूछा था, तेईस में भी पूछा है सवाल, है ना। यहाँ तो आपको दो चार ऐसे लाइन से दे दिए थे, one two three four, one two three four match करना था। जिन्होंने लेक्चर देखे हैं उनको तो बन गया होगा ग्राउंडेड थ्योरी क्या होती है, फिनोमेनोलॉजी क्या होती है, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिए फोकस ग्रुप की बात हो रही है, एक ऐसा ग्रुप जिसमें क्या रखना है आपको, पूरा फोकस रखना है, जैसे कि आपको बता रहे हैं पूरा सिलेबस फोकस में रख के, उसी प्रकार से यहाँ फोकस ग्रुप की बात करनी है। फिर आता है आपका वृत्तांत वर्णन, ये क्या है आपका, ठीक है, ये है आपका नैरेटिव्स, ठीक है। इस बार तो उन्होंने क्या पूछ लिया, एक और चीज़ ऐड कर दी उन्होंने, क्या था वो, नेटी नेटिनोग्राफी, ऐसा कुछ तो भी था शायद, है ना। तो इतना एडवांस होते जा रहे हैं, आपको भी एडवांस होना पड़ेगा, अदरवाइज जो है काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ेगा आपको। और यहाँ पे देख रहे हैं केस अध्ययन यानी कि केस स्टडी, तमाम यूट्यूब पे आप देखते रहते हैं ये केस स्टडी वो केस स्टडी, उसी प्रकार से आपको रिसर्च के अंदर भी जब करनी होती है शोध की विधियों के लिए, तो वहाँ पे आप बात करेंगे उन केस स्टडी के बारे में। फिर आता है आपका यहाँ पे नृजाति वर्णन, ठीक है। नृजाति वर्णन क्या होता है आपका, ये होता है आपकी एथनोग्राफी, ठीक है। बीस में भी पूछा है, इक्कीस में नहीं, बाईस में पूछा है एथनोग्राफी के ऊपर, नृजाति वर्णन के ऊपर, या फिर ऑप्शंस पे कहीं ना कहीं आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। ये क्या होता है क्या नहीं होता है, तो ये सारी चीज़ों को आप जो है काफ़ी अच्छे से समझ लें, काफ़ी डिटेल में समझ लें, ठीक है। और कहीं परेशानी आ रही है तो आप हमारे साथ ज्वाइन कर सकते हैं, बताया गया प्रीवियस वीडियो में भी, तो आपकी जो दिक्कतें हैं सारी दूर हो जाएंगी, ठीक है, ओके। अब चलते हैं हम अगले पड़ाव के ऊपर, और यहाँ बात करेंगे हम किसके बारे में, यहाँ बात करेंगे आपके मनोविज्ञान में सांख्यिकी के बारे में। सवाल आपको यहाँ से भी मिलता ही मिलता है, आईएमपी पार्ट है ये, जो वही स्टैटिस्टिक्स है जो परेशान किया था आपको कब, दसवीं बारहवीं के दौरान, वही आपको परेशान कर रहा है अब मास्टर्स और नेट के बाद आपको यहाँ पे, ठीक है। अगर आप अच्छे से समझ लेंगे एक बार चीज़ों को तो काफ़ी आसानी हो जाएगी। यहाँ बोल रहे हैं क्या, केंद्रीय प्रवृत्ति का मापन, ठीक है, एम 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 की बात कर रहे हैं यहाँ पे, सेंट्रल टेंडेंसी के अंदर क्या होता है, और प्रकीर्णन की बात हो रही है यहाँ पे, यानी कि किसकी बात हो रही है, डिस्पर्शन की बात हो रही है। याद करिए जब आप विद्यालय के अंदर यहाँ पे आपका स्टेज होता था, ये है आपका स्टेज, और यहाँ पे खड़े होके क्या करते थे आप लोग, यहाँ पे खड़े होके आप लोग क्या करते थे, यहाँ पे खड़े होके आप लोग प्रार्थना वगैरह करते थे। एंड then उसके बाद क्या बोला जाता था आपको, आपको बोला जाता था प्रकीर्णन हो जाइए, यानी कि आप डिस्पर्स हो जाइए। डिस्पर्स होने के बाद क्या करते थे आप लोग, अपनी अपनी क्लास में चले जाते थे। वैसा ही सांख्यिकी में डिस्पर्शन क्या होता है, प्रकीर्णन क्या होता है, वो भी आपको सीखना है, ठीक है। और ये जो चीज़ है बताई हुई है वीडियोज़ में भी, सामान्य प्रायिकता वक्र, ठीक है, जिसे हम कहते हैं एनपीसी, नॉर्मल प्रोबेबिलिटी कर्व। किस प्रकार से दिखता है, एक इस प्रकार से घंटी के आकार का दिखता है, ठीक है, बायलेटरली सिमेट्रिकल होता है, इस प्रकार की चीज़ होती है, ठीक है। तो इसके बारे में भी आपको पढ़ना है। इसकी जो, हाँ एक बात और यहाँ पे इसके बारे में आप देख लें, इसके जो प्रॉपर्टीज़ हैं उसको आप अच्छे से ध्यान कर लें या फिर रट लें, मेमोराइज कर लें। उसके बाद आते हैं आपके यहाँ पे नेक्स्ट चीज़ है, ये आईएमपी है, ठीक है, ओके। फिर अगली चीज़ आती है आपके पास प्राचलिक टी टेस्ट तथा गैर प्राचलिक टेस्ट, ठीक है, प्राचलिक और sign test, Wilcoxon sign rank. यहाँ पे देखिए आपके जो टेस्ट हैं यहाँ पे बोल रहे हैं दो प्रकार के होते हैं, कौन कौन से, एक होते हैं आपके पैरामेट्रिक, ठीक है, और ये होते हैं आपके कौन से, नॉन पैरामेट्रिक, ठीक है। लेकिन ये नॉन पैरामेट्रिक और पैरामेट्रिक को समझने से पहले आपको क्या समझना होगा, आपको यहाँ पे ऊपर जो चीज़ें दी गई हैं रिसर्च के बारे में, वहाँ पे आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझनी होंगी, ठीक है, तभी यहाँ आपको नीचे लिंक कर पाएंगे। तो प्राचलिक में उनको मतलब है केवल आपके टी टेस्ट से। ये देखिए, ये भी पैरामेट्रिक में आपका टी टेस्ट, इस बार भी पूछा गया सवाल कि प्री एंड पोस्ट में आप किसका इस्तेमाल करेंगे, वहाँ पूछा गया है पैरामेट्रिक टेस्ट के अंदर। उनको मतलब है आप केवल टी टेस्ट के बारे में आपको अच्छे से मालूम होना चाहिए, ठीक है। प्राचलिक के अंदर टी टेस्ट और गैर प्राचलिक के अंदर sign test, Wilcoxon signed rank test, Mann Whitney test, Kruskal Wallis test और फ्राइडमैन का टेस्ट, ठीक है। ये सब चीज़ें आपको मालूम होना चाहिए पैरामेट्रिक एंड नॉन पैरामेट्रिक के अंदर, ठीक है, ओके। फिर यहाँ आती है आपकी पावर एनालिसिस की बात और ये आती है आपकी इफेक्ट साइज़ की बात। इफेक्ट साइज़ का भी सवाल आपको 19 में या 20 में पूछा गया है, ठीक है, कि अगर ऐसा कुछ मॉडल है तो उसमें इफेक्ट साइज़ क्या होगा, ऐसा कुछ तो भी सवाल था वो, ठीक है। तो ये भी आप ध्यान रखें, ये भी आपका यहाँ से आपके एक दो सवाल, तीन सवाल यहाँ से आपके बन सकते हैं, ठीक है। तो इनको जितना अच्छे से तैयार करेंगे आपको, ये जो सांख्यिकी है आपको यहीं पे काम आएगी, ये आपको वहाँ पे काम नहीं आएगी। क्या बोलते हैं आपका पेपर वन के अंदर, पेपर वन के अंदर जो चीज़ थी वो ऊपर बता दी आपको, लेकिन इसको तैयार कर लेंगे आप तो दो तीन नंबर आप समझ के चलिए यहाँ से आपके कवर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए ओके, अगली बात करते हैं यहाँ पे सहसंबंध परक विश्लेषण, ठीक है। इस बार तो इसके ऊपर जो है आपको पैराग्राफ ही दे दिया गया था पूरा, ठीक है, ओके। सहसंबंध परक विश्लेषण, ठीक है, ये है आपका एनालिसिस। फिर यहाँ पे सहसंबंध में आपका गुणन आघूर्ण की बात करनी है और कोटिक्रम की बात करनी है आपको, ठीक है। दो प्रकार से निकाल सकते हैं आपके सहसंबंध, ये आपका गुणन आघूर्ण से निकाल सकते हैं और कोटिक्रम से निकाल सकते हैं, वो आपको पढ़ना होगा अच्छे से कि ये क्या होते हैं, इनके बीच क्या फ़र्क है, क्या समानता है, वो आपको यहाँ पे देखना होगा। फिर आता है आपका यहाँ पे आंशिक सहसंबंध और आता है आपका बहुल सहसंबंध, ठीक है, जो कि कहलाता है आपका पार्शियल एंड आपका मल्टीपल कोरिलेशन, ठीक है। कोरिलेशन क्या होता है, ए का बी से संबंध, वही जब क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा दो प्रकार से, एक बार होगा आपका आंशिक और एक बार होगा आपका बहुल सहसंबंध। तो उसके बीच क्या फर्क है वो आपको जानना है, समझना है, सीखना है। फिर यहाँ देखिए सहसंबंध की विशेष विधियाँ, ठीक है। अभी आपने यहाँ पे क्या सीखा, सहसंबंध सीखा, उनके लिए ही कुछ विशेष विधियाँ दी गई हैं। कौन कौन सी आपकी द्विपंक्तिक दी हुई है, ये पढ़ना है आपको, पॉइंट द्विपंक्तिक दी हुई है, चतुष्कोष्ठी दी हुई है और आपको यहाँ फाइव कोएफिशिएंट, फाइव गुणांक यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। तो ये भी आपके लिए जो है इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी आप पढ़ें, ठीक है। Point by serial, point by serial, चतुष्कोटि जो है और आपका जो फाइव गुणांक है जो फाइव कोएफिशिएंट, ठीक है। यहाँ से भी सवाल आपको देखने मिलता है, यहाँ से भी सवाल आपको हर बार बनता ही बनता है, ठीक है, इसका आप ध्यान रखें। फिर बात करेंगे यहाँ पे प्रतिगमन के बारे में। ये प्रतिगमन क्या है आपका, ये है आपका रिग्रेशन, ठीक है। रिग्रेशन के बारे में बात करनी है। रिग्रेशन में आपका जब आप इसको समझेंगे तो ही यहाँ आ पाएंगे, सीधे इस पे आएंगे तो दिक्कत होगी आपको। साधारण रेखीय प्रतिगमन, इसके बारे में आपको बात करनी है। और यहाँ पे है आपका बहुप्रतिगमन, ठीक है। आपका यहाँ पे सिंपल रिग्रेशन, लीनियर रिग्रेशन और आपका बहुप्रतिगमन के बारे में आपको बात करनी है। पूरा डेटा वगैरह आपको समझाना पड़ेगा, तब जाके ही आप लोग से ये बनेगा आराम से, ठीक है। फिर यहाँ पे बात करनी है आपको फैक्टर विश्लेषण के बारे में, यानी कि आपका जो आप सुनते हैं एफ ए स्पीयरमैन ने किया था 1904 में, और अब आपको करना पड़ेगा ये 2023 में। अगर आपको अच्छे से सीखना है तो आप देखिए, आपकी मर्जी है, ठीक है, ज्वाइन कर सकते हैं आप, अदरवाइज़ कोई बात नहीं है। फैक्टर विश्लेषण, फैक्टर एनालिसिस के लिए यहाँ पे देखिए अनुमान की बात हो रही है, विधियाँ की बात हो रही है, क्रमावर्तन तथा निर्वचन सीखना है आपको इसके अंदर कि इस फैक्टर एनालिसिस के अंदर 1904 में स्पीयरमैन ने किया, इतना तो मालूम है आपको भी, लेकिन इसके अंदर किस प्रकार से चीज़ें घुमाते हैं, किस प्रकार चीज़ें उठाते हैं, क्या लिंक करते हैं, क्या नहीं लिंक करते हैं, ठीक है, किस किस के बीच सहसंबंध देखते हैं, क्या क्या देखते हैं, क्या नहीं देखते हैं, क्या रिग्रेशन देखते हैं, क्या रिसर्च देखते हैं, उसके अंदर क्या देखते हैं, वो सब आपको जानना बहुत ज़रूरी है। काफ़ी डिटेल में है, बहुत लंबा टॉपिक है ये, दिखने में केवल चार लाइन में इन्होंने यहाँ पे दे दिया है, ठीक है। ये एक दो तीन चार पाँच छः, छः इन्होंने शब्दों में आपको बता दिया है कि आपको पढ़ना है, लेकिन इन छः चीज़ों को समझने के लिए आपको पहले की साठ चीज़ें मालूम होनी चाहिए, ठीक है। जब साठ चीज़ें आप सीखेंगे, पचास चीज़ें सीखेंगे, उसके बाद जाके आप इसको चुटकियों में बड़े ही आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। ओके, तो फैक्टर विश्लेषण पढ़ना है आपको, इंपॉर्टेंट है, इस बार नहीं पूछा है तेईस में, लेकिन आपको पूछा गया था ये बीस के अंदर या इक्कीस के अंदर एक पेपर में आपको यहाँ पे फैक्टर विश्लेषण, फैक्टर एनालिसिस के बारे में पूछा गया है। इसको आप चाहे तो छोड़ के जाना जा सकते हैं, नंबर आपके कटेंगे बिल्कुल अगर आ गया तो, और नहीं आया तो अच्छी बात है, आपके ही मज़े हैं। फिर यहाँ पे है आपका प्रायोगिक अभिकल्प, ठीक है। तो अगेन यहाँ से इंपॉर्टेंट पार्ट स्टार्ट होता है, ठीक है। फैक्टर एनालिसिस जो है देखा नहीं गया है, ये जो है आपका, अच्छा नहीं देखा गया है, क्यों नहीं देखा गया है, तेईस में आपका एक सवाल था यहाँ पे कुछ तो भी, ठीक है, तो इसको आप ध्यान देंगे। प्रायोगिक अभिकल्प की बात करें यहाँ पे, ठीक है, ये क्या बोल रहे हैं आपके एक्सपेरिमेंटल डिज़ाइन के अंदर आपको अनोवा जाना है, ठीक है, अनोवा देखना है आपको। और अनोवा के अंदर भी कौन सा है, ये आपको देखना है एक तरफा, और ये आपको देखना है फैक्टोरियल। फिर क्या देखना है आपको, यहाँ से पढ़ना है, ये अनोवा इंपॉर्टेंट हो जाता है। नीचे आपको देखिए उनके भाई बहन भी मिलेंगे, उनके बारे में भी आपको पढ़ना है डिटेल में। यादृच्छिक ब्लॉक अभिकल्प, ठीक है। फिर आपका है पुनरावृत्त मापन अभिकल्प, फिर है आपका Latin square, cohort studies, time series, MANOVA ANCOVA, ये आपके लिए अगेन इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। मेनोवा एनकोवा सवाल 21 में पूछा गया, 22 में पूछा गया, 23 में पूछा गया, ठीक है। तो मेनोवा एनकोवा आपको हर बार सवाल पूछ रहे हैं। एंड then फिर आता है आपका एकल विषय अभिकल्प, ठीक है। तो आपको ये अभिकल्प जो है, अभिकल्प क्या है, केवल डिज़ाइन है। ये वो डिज़ाइन नहीं जो आप घर में पेंटिंग में यहाँ वहाँ तस्वीरों में बनाते हैं, ये अलग प्रकार की डिज़ाइन है। तो इसके बारे में आपको जानना होगा। विद इन डिज़ाइन क्या होता है, बिटवीन क्या होता है, कितने ग्रुप होते हैं, कितने आउट ग्रुप होते हैं, कितने इन ग्रुप होते हैं, वो सब आपको जानना होगा, ठीक है। मेनोवा एनकोवा ये जो है मोस्ट आईएमपी है, रिपीटेड मेजर इंपॉर्टेंट है, अनोवा एक तरफा फैक्टोरियल ये इंपॉर्टेंट है, रेंडमाइज भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें जो आपको इंपॉर्टेंट से मतलब ये इनके सवाल आपको जो है ज़्यादा मिलते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं कि इंपॉर्टेंट कुछ भी नहीं है, सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है, लेकिन इनके सवाल आपको जो है ज़्यादा देखने मिलेंगे। और फिर यहाँ पे आपका सिंगल स्टडी सब्जेक्ट जो है आपका सिंगल स्टडी डिज़ाइन की बात हो रही है यहाँ पे, एकल विषय अभिकल्प के बारे में, ठीक है। तो ये जो सारी चीज़ें देखी आपने, ये थी आपकी यूनिट टू में सारी की सारी आपकी जो काम की चीज़ें, इंपॉर्टेंट चीज़ें जो आपको बताई गई हैं यहाँ पे। इनको आप देखें, इनको आप अच्छे से पढ़ें, अच्छे से स्टडी करें, तो फिर जो आए हैं आपके यहाँ पे सेकेंड यूनिट के अंदर आपको ज़्यादा दिक्कत, परेशानी, मुश्किल का सामना आपको नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए छोटी सी यहाँ पे इस वीडियो में देख ही लेते हैं हम यहाँ पे आपके इकाई तीन के अंदर कौन सा आपका यहाँ पे जो है इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ठीक है, ओके। तो यहाँ पे देखिए इकाई तीन की बात करें आपकी, ये है आपका मनोवैज्ञानिक परीक्षण। अभी ऊपर आपने क्या किया, रिसर्च वगैरह किया, आपने स्टैटिस्टिक्स वगैरह देखा, आपने डिज़ाइन वगैरह बना दी वहाँ पे, ठीक है। लेकिन अब उससे हट के चीज़ें होंगी, क्या चीज़ें हैं वो, वो है आपका मनोवैज्ञानिक परीक्षण, यानी कि वो है आपका क्या, वो है आपका टेस्ट, ठीक है। जिस प्रकार से आप यूनिट वन से लेके यूनिट टेन तक सारी चीज़ें पढ़ते हैं और उसके बाद क्या करते हैं, उसके बाद देते हैं यहाँ पे एक टेस्ट, ठीक है। तो ये टेस्ट जो है इसको देने के लिए पीछे बैकग्राउंड में कई सारी चीज़ें होती हैं, वो सारी चीज़ें जो हैं, कितने सवाल होते हैं आपके यहाँ पे, साइकोलॉजी पेपर टू की बात करें तो आपके दो सवाल मतलब सौ सवाल होते हैं। इन सौ सवालों को सेट करने के पीछे की पूरी कहानी जो है वो आपको इसके अंदर देखने मिल सकती है अगर आप अच्छे से पढ़ाई करें तो, ठीक है। अदरवाइज़ ऊपर ऊपर से आप इन चीज़ों को देख सकते हैं और जा सकते हैं एग्जाम में, लेकिन डिटेल में जितना आप पढ़ेंगे उतना आपका ही फ़ायदा है। सबसे पहले यहाँ पे परीक्षणों के प्रकार, कितने प्रकार के परीक्षण होते हैं उसके बारे में आपको बात करनी है, ठीक है। उसके बाद कौन-कौन से प्रकार के होते हैं, आपके इंटेलिजेंस के हो सकता है, पर्सनैलिटी का हो सकता है, ठीक है। अन्य प्रकार से इस बार तो न्यूरो साइकोलॉजी के ऊपर पूछा गया, कितने प्रकार के एप्टीट्यूड का हो सकता है, क्रिएटिविटी का हो सकता है, ठीक है। तो जितने भी प्रकार के टेस्ट हो सकते हैं आपने पढ़े हैं अपने मास्टर्स में, अपने जीवन में, वो सारे टेस्ट यहाँ पे परीक्षणों के प्रकार के अंदर काउंट हो जाएंगे। और सवाल इनसे भी बना है 2023 के अंदर, ठीक है, कि कौन सा टेस्ट होता है कौन सा नहीं होता है। 2021 में भी पूछा गया था, इसके अंदर क्या क्या आता है। फिर आती है आपकी परीक्षण की संरचना, ठीक है, परीक्षण संरचना किस प्रकार से होगी, मद लेखन क्या होगा और मद विश्लेषण क्या होगा, ठीक है, आइटम राइटिंग, ठीक है, और आइटम विश्लेषण, आइटम एनालिसिस, ठीक है, ये भी होता है प्रत्येक टेस्ट में, ये होगा ज़रूरी। और इस पे से भी आपको जो है सवाल पूछा गया 2023 के अंदर मद विश्लेषण के अंदर से, ठीक है। वहाँ पे आपको केवल इतना मालूम होना चाहिए था कि आइटम एनालिसिस जो है वो हम पहले करेंगे, उसके आधार पे आप जो है सवाल को बड़े ही आसानी से आप वहाँ पे निकाल लेते, ठीक है। ये पहले होगा, उसके बाद देखिए नीचे कैसी चीज़ें आपको मिलेंगी, ठीक है। फिर यहाँ देखिए परीक्षण का मानकीकरण यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। सबसे पहले देखिए सिलेबस में जो है आपका उत्तर दिया हुआ है, अभी ये यकीन नहीं हो रहा, देखिए चलिए यहाँ पर देखिए, what is the correct sequence in development of a psychological tool, ठीक है। साइकोलॉजिकल टूल की बात कर रहे हैं, उन्होंने यहाँ क्या दिया है, मनोवैज्ञानिक उपकरण विकसित करने का सही अनुक्रम क्या है। तो आपने कभी क्या सुना कि आप मनोविज्ञान के अंदर किसी टूल का इस्तेमाल करेंगे आप, ठीक है, हथौड़ी, पाना, कुल्हाड़ी, किसी का इस्तेमाल करेंगे टूल का आप? नहीं, आपके लिए टूल क्या है, आपके लिए केवल टूल जो है वो है आपका टेस्ट, ठीक है। यहाँ पे वही पूछ रहे हैं, टूल को आप टेस्ट समझिए, ठीक है। इनका तो खैर होता रहता है यहाँ पे, उपकरण छोड़िए आप, यहाँ पे परीक्षण देखिए और आपका जो उत्तर है कहाँ पे सिलेबस में ही दिया हुआ है। अगर आप लोग सिलेबस को भी अच्छे से पढ़ लें एक बार, आधे लोगों को तो सिलेबस ही मालूम नहीं रहता कि कौन सी यूनिट से क्या पूछ रहे हैं, तो आप लोग को ध्यान देना है, पढ़ाई कर रहे हैं तो अच्छे से करिए, सिलेबस को एकदम पूरा याद कर लीजिए कहाँ से कौन सी यूनिट से क्या है, आपको फ़ायदा डेफिनेटली होगा। यहाँ पे देखिए सिलेबस में अगर आपको केवल सिलेबस बस याद होता तो आप इसको सही कर सकते थे बड़े ही आराम से, ठीक है। Development of a psychological tool, मनोवैज्ञानिक उपकरण विकसित करने का सही अनुक्रम क्या है, दिया हुआ है establishing reliability, item analysis, developing norm या फिर इस्टेब्लिशिंग वैलिडिटी, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये क्या बोल रहे हैं, यहाँ पे विश्वसनीयता स्थापित करना, मद विश्लेषण, फिर है इसकी वैधता स्थापित करना और मानक विकसित करना, मद विश्लेषण, विश्वसनीयता स्थापित करना। अभी हमने क्या देखा यहाँ पे, सबसे पहले क्या करते हैं, आपने क्या देखा, सबसे पहले पढ़ा अभी आपने मद विश्लेषण, ठीक है, मद विश्लेषण पढ़ा आपने। सबसे पहले किसको मार्क कर देंगे आप, बी को मार्क कर देंगे, ठीक है। बी को जैसे ही मार्क करते हैं आप, ये ऑप्शन हट गया, ये ऑप्शन हट गया, क्योंकि हमको हमारा जो सिलेबस है वही बता रहा है हमको साफ साफ चीख चीख के कि मद विश्लेषण जो है किसी भी डेवलपमेंट टेस्ट के परीक्षण के किसी भी निर्माण के दौरान सबसे पहले मद विश्लेषण होगा, ठीक है, ओके। अब ऐसा मत बोलिएगा अगले टेस्ट में आ जाएगा कि आइटम राइटिंग दिया हुआ है तो आप बोलेंगे आइटम राइटिंग बाद में होगा और एनालिसिस पहले होगा, ठीक है। तो अच्छे से चीज़ों को पढ़िए, अदरवाइज़ जो है आप देख लीजिए, ठीक है। तो सबसे पहले क्या होगा आपका मद विश्लेषण होगा, ये आपको यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। अब या तो बी ए डी सी होगा उत्तर या फिर बी ए सी डी होगा। ए में क्या दिया है, विश्वसनीयता स्थापित करना, ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, अगला क्या आएगा आपका, विश्वसनीयता स्थापित करेंगे आप, यानी कि क्या स्थापित करेंगे, उसकी रिलायबिलिटी। मद विश्लेषण के बाद क्या करेंगे आप, मद विश्लेषण के बाद आप उसकी क्या करेंगे, रिलायबिलिटी आप उसकी स्टैब्लिश करेंगे कि हाँ हमारा जो टेस्ट है रिलायबल है या नहीं। अगर आज हम किसी का परीक्षण कर रहे हैं तो दो हफ्ते बाद उसका कर पाएंगे कि नहीं, तीन हफ्ते बाद उसका कर पाएंगे कि नहीं, एक टाइम पीरियड के बाद उसका रिलायबल रहेगा वो टेस्ट या नहीं, ठीक है। तो बी ए इतना आपको मालूम पड़ गया उत्तर। अब यहाँ पे देखिए डी और सी दिया हुआ है, ठीक है। सी में क्या है आपका मानक विकसित करना और डी में दिया है आपकी वैधता स्थापित करना। तो चलिए यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, मद विश्लेषण सबसे पहले आएगा, फिर नेक्स्ट क्या पढ़ना है आपको, परीक्षा का मानकीकरण यानी कि विश्वसनीयता। ऑप्शन नंबर वन मिल गया, बी मिल गया एंड ए मिल गया। फिर क्या लिखा हुआ है यहाँ पे देखिए, वैधता, और फिर लिखा है मानदंड। ये क्या होती है आपकी वैलिडिटी होती है कि वैलिड है हमारा जो टेस्ट है, परीक्षण है, वही वैलिड है या नहीं। और फिर अंत में क्या होते हैं उसके नॉर्म्स होते हैं, उसके मानक होते हैं, उसके मानदंड होते हैं। और यहाँ पे देखिए अब वही सवाल बी ए, फिर क्या करेंगे आप, मानक विकसित करेंगे पहले या फिर उसकी वैधता स्थापित करेंगे। आप करेंगे उसकी पहले वैलिडिटी स्टैब्लिश करेंगे, उसकी स्टैब्लिशिंग वैलिडिटी, वैधता उसकी स्थापित करेंगे और फिर आप यहाँ पे मानक विकसित करेंगे। तो राइट आंसर क्या होता है आपका, option number two B A D C, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको चीज़ों को पढ़ना है। सिलेबस भी आपको जो है सिलेबस से सवाल मिलते हैं, ठीक है, तो ऐसा कह सकते हैं आप, ठीक है। लेकिन ये जो है आपको चीज़ें अच्छे से पढ़नी होंगी। आइटम एनालिसिस सबसे पहले होता है, फिर होती है उसकी रिलायबिलिटी, फिर होती है उसकी वैलिडिटी, और फिर अंत में उसका स्थापित क्या करते हैं हम, उसका नॉर्म स्थापित करते हैं, यानी कि उसका मानक हम बनाते हैं, ठीक है। तो ये लीजिए यहाँ पे आपका दिसंबर 2022 का एक और पीवाईक्यू भी यहाँ पे आपका सॉल्व हो गया है आप ही के कर कमलों से और हमारी कर कलमों से, ठीक है, ओके। तो देखिए सवाल आप मिला आपको यहाँ से, मिला कि नहीं मिला, मिला तो फिर एक लाइक कर दीजिए यहाँ पे, विश्व अभी तक तो कर ही दिया होगा, चलिए सब्सक्राइब भी कर दीजिए और टेलीग्राम पे भी ज्वाइन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। विश्वसनीयता, वैधता और मानदंड ध्यान रखिएगा, सबसे पहले एनालिसिस होता है। अगर मान लीजिए आगे आपको देखने मिल जाए आइटम राइटिंग, तो पहले आइटम राइटिंग आ जाएगा फिर, ठीक है, और उसके बाद बाकी सारी चीज़ें यहाँ पे आ जाएंगी, ठीक है। और यहाँ पे आपका आता है परीक्षण करने के क्षेत्र, बुद्धि, सृजनात्मकता, तांत्रिका मनोवैज्ञानिक परीक्षण, सवाल आया था यहाँ से, अभिक्षमता, व्यक्तित्व निर्धारण, इंटरेस्ट इन्वेंट्री, ठीक है। सवाल मिलता है आपको 21 में मिला, 22 में मिला, 23 में मिला और आगे भी आपको जून में भी मिलेगा और इस प्रकार से मिलता रहेगा, ठीक है, ओके। और यहाँ पे प्रकार की बात करें, प्रकार के अंदर ये सारे तो आते ही हैं, ये सब यहाँ पे अलग से दिया हुआ है, लेकिन इसके अंदर एक और चीज़ है वर्बल, नॉन वर्बल एंड आपका परफॉर्मेंस टेस्ट, ठीक है, जो 2021 में काफ़ी डिफिकल्ट सवाल पूछा था, तो उसको भी आप ध्यान रखेंगे। फिर आता है यहाँ पे आपका अगला क्या है, अगला है आपकी अभिवृत्ति मापने के पैमाने। हर बार ये सवाल दो मार्क्स का आता ही आता है, तो आप अगर पढ़ें अच्छे से चीज़ों को तो आपको बनेगा। अभिवृत्ति मापने के पैमाने आपको मालूम ही होना चाहिए। शब्दार्थ विभेदक, स्टेपुलस लाइकर्ट स्केल, तीन ही तो दिए हुए हैं यहाँ पे। आराम से अगर एक दिन में, अगर आप चाहें तो एक या दो दिन में आराम से इसको पढ़ के सीख के इसको आप डेवलप कर सकते हैं, अभिवृत्ति मापने के पैमाने। ठीक है, सवाल यहाँ से हर बार आ रहा है, 19 में आया था, 20 में आया था, 21 में आया था, 22 में आया था, 23 में आया था, तो आप लोग छोड़ क्यों रहे हैं इसको? ठीक है, मान लीजिए ये कुछ भी नहीं आता आपको, छोड़ दीजिए ये सब, लेकिन ये जो सवाल आपको रैंडमली रैंडमली नहीं, आपको हर बार रिपीट हो रहा है, तो इसको क्यों नहीं पढ़ेंगे आप? ये आपकी क्या एटीट्यूड मेजरमेंट की टेक्निक्स जो हैं, इनको पढ़ लीजिए एक बार। ठीक है, इनको पढ़ लेंगे तो आपके दो नंबर तो फिक्स हैं कम से कम। ठीक है, और मान लीजिए बहुत ही हाइपोथेटिकल कंडीशन में हमारा अगर हाइपोथेसिस फेल हो जाता है तो क्या होगा, सवाल नहीं आएगा, लेकिन आपको कोई बड़ा भारी नुकसान तो नहीं है, क्योंकि आपने एक से डेढ़ दिन में, एक से डेढ़ दिन में मतलब पूरे चौबीस घंटे तो आप पढ़ेंगे नहीं। ठीक है, छः घंटे पढ़ते हैं, छः घंटे लगभग अगर दस से बारह घंटे पढ़ने के बाद एक ही चीज़ को आपके अगर दो नंबर पक्के हो रहे हैं और उसको आप बार बार रिवाइज़ कर रहे हैं तो इसमें हर्ज क्या है। ठीक है, ओके, तो बात करते हैं अगली, यहाँ पे है आपका कंप्यूटर आधारित मनोवैज्ञानिक परीक्षण। इस बार भी आया था कॉग स्क्रीन वाला। ठीक है, तो देखिए सवाल आपको मिलते हैं इसी प्रकार से। और 22 में भी पूछा था एक तो भी वैलिडिटी के लिए कंप्यूटर असिस्टेड लर्निंग, ऐसा कुछ तो भी सवाल था। ठीक है, तो अब ये नया इंक्रीज़ करते जा रहे हैं, कंप्यूटर के ऊपर थोड़ा सा आपको ध्यान देना होगा। एआई क्या है, खैर वो नीचे मिलेगा आपको अगली यूनिट में, लेकिन फिर भी ध्यान दीजिए एआई वगैरह क्या काम करता है। ठीक है, और अभी चैट जीपीटी चल रहा है, तो क्या चैट जीपीटी से हम कोई मनोवैज्ञानिक परीक्षण बना सकते हैं? ठीक है, आप बता दीजिएगा कमेंट में अगर आपको लगता है तो। ठीक है, फिर यहाँ पे अगली चीज़ दी गई है, वीडियो के अंत में पहुँच रहे हैं हम। ठीक है, आपको एक पीवाईक्यू भी सॉल्व करा दिया है। तो यहाँ पे देखिए विभिन्न विन्यासों में मनोवैज्ञानिक परीक्षण का अनुप्रयोग, कहाँ कहाँ हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, निदानात्मक, संगठनात्मक, क्लिनिकल सेटिंग में, ऑर्गेनाइजेशन में, व्यवसाय में, शिक्षा परामर्श में, सेना में और फिर जीविका मार्गदर्शन में। ठीक है, तो बहुत ही मुश्किल है, बामुश्किल है, यहाँ से एक आध सवाल बन जाएगा, तो यहाँ पे ज़्यादा परेशान नहीं होना है। ये सारे टॉपिक्स आप पढ़ते हैं साइकोलॉजी के अंदर तो वहाँ से आपका कवर हो जाएगा, बाकी अलग से इसके लिए कुछ पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। और ये आएगा तो सभी से बन जाएगा और नहीं आएगा आएगा तो किसी से नहीं बनेगा। ठीक है, दो ही बातें होंगी इसमें, या तो सबसे बन जाएगा या फिर किसी से नहीं बनेगा, हर कोई जो है वहाँ पे तुक्का लगाएगा, तो उसके लिए यहाँ परेशान नहीं होना है। ये जो मोस्ट इंपॉर्टेंट काम की चीज़ें हैं इनको आप अच्छे से पढ़ लेवें। ठीक है, ओके, और इसके बाद कुछ है क्या आपके यूनिट नंबर थ्री में? नहीं। इसके बाद है आपकी इकाई नंबर चार में, बहुत ही टफ यूनिट है ये तो। ठीक है, इकाई नंबर चार में देखेंगे हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तो यहाँ पे आपका कवर किया हमने क्या क्या, चलते हैं अपनी काली स्क्रीन के ऊपर। चलिए, यहाँ पे हमने देखा आपका यूजीसी नेट का सिलेबस, कौन कौन सी यूनिट थी आपकी, unit number two and unit number three, जहाँ से आपको कितने सवाल मिलेंगे, आपको मैक्स टू मैक्स आपको आठ से दस सवाल यहाँ से मिलेंगे ही मिलेंगे। आठ से दस सवाल यानी सोलह से बीस नंबर। ठीक है, सोलह से बीस नंबर। और यूनिट वन जो है वहाँ से कोई आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। यूनिट टू, यूनिट थ्री से आपको आठ से दस सवाल मिलेंगे। सवालों को छोड़िए, मारिए गोली, आपको मिल रहे हैं सोलह से बीस नंबर, ठीक है। तो अगर ये वाली यूनिट और ये वाली यूनिट आप अच्छी करके जाते हैं, मजबूत करके जाते हैं, तो आपके पंद्रह से बीस नंबर जो है आपके ऑन एन एवरेज बता रहे हैं, औसतन मीडियन, ठीक है, बता रहे हैं आपको कि सोलह से बीस नंबर आपके कहीं नहीं जा रहे हैं, ठीक है। ये आपके सोलह से बीस नंबर आप पक्के कर सकते हैं आराम से, ठीक है। और अगर इसको आप अच्छे से पढ़ना चाहें तो आप कितना समय लगेगा आपको सेकेंड और थर्ड यूनिट में, यहाँ पे देखते हैं। अगर हम बात करें पहले थर्ड यूनिट की, इसमें आपको प्रकार वगैरह देखने हैं। अगर आप अच्छे से करना चाहें इस चीज़ को तो आपको लगभग पाँच से सात दिन, ठीक है, लगभग एक हफ्ता मान के चलते हैं, एक हफ्ता आप इसको पढ़ेंगे थर्ड यूनिट को। ऐसा नहीं है कि आप थर्ड यूनिट पढ़ेंगे तो केवल थर्ड ही पढ़ रहे हैं, उसके साथ साथ आपकी वहाँ पे सिक्स यूनिट भी कवर होती जाएगी थोड़ी बहुत, ठीक है। तो एक हफ्ता इसको दीजिए, है ना, दस दिन उसको दीजिए आप, दस दिन भी कम पड़ेंगे उसके लिए तो, लेकिन फिर भी दस दिन अगर आप सुबह शाम पढ़ते हैं यूनिट नंबर टू तो आपकी काफ़ी अच्छी हो जाएगी। देन क्या करना है उसके बाद आपको इनको रिवाइज़ करना है, है ना। रिवाइज़ कैसे करना है, तीन दिन में चार दिन में एक बार जो भी पढ़ा है आपने उसको अच्छे से तैयार कर लें आप, ठीक है। और उसके बाद आप इसको अच्छे से पढ़ें, रिवाइज़ करें और इसके जो पी वाई क्यूज़ हैं उसको आप लगा सकते हैं, ठीक है। ओके, सो इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स साइकोलॉजी वालों के साथ शेयर कर दीजिए। आपका कोई भी मीडियम हो, हिंदी, अंग्रेज़ी और भी कोई भाषा आपको आती हो तो वो कोई भी मीडियम हो उसके लिए यहाँ पे आपका स्वागत है, ठीक है। Okay, thank you very much and have a nice day ahead. अगले वीडियो में मिलेंगे तो बात करेंगे हम आपके यूनिट नंबर चार के बारे में, ठीक है, कि उसमें क्या-क्या आपके सिलेबस में दिया हुआ है और क्या-क्या आपको उसमें पढ़ना है, ठीक है। Thank you.